Hello everyone, welcome again to learn with Dritiman. आज हमारा टॉपिक है राव चंद्रसेन। तो राव चंद्रसेन का टॉपिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मेवाड़ में महाराणा प्रताप को जाना जाता है, उनकी वीरता शौर्य की कहानी जो है वह सभी को पता रहती है। इसी तरीके से मारवाड़ के राव चंद्रसेन रहे हैं। राणा प्रताप की तरह ही इन्होंने भी कभी मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की और अपना जो संघर्ष है वह आजीवन इन्होंने जंगलों में, पहाड़ों में बिताया। तो राव चंद्रसेन जो है राणा प्रताप की तरह इतिहास में इतना इनका नहीं नाम रहा जितना कि महाराणा प्रताप का रहा, जबकि दोनों ही थे जिन्होंने अकबर की अधीनता, मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की और संघर्ष जो है वह हमेशा इनका चलता रहा। तो क्यों इन्हें इतिहास ने भुला दिया था, तो ये सभी कुछ हम जानेंगे। तो ये मारवाड़ के थे राव चंद्रसेन। तो याद रखना है कि जो मारवाड़ है तो यहाँ के जो आदि पुरुष हैं, मूल पुरुष हैं, वो कौन थे? राठौड़ सीहा थे। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर राव चूंडा आते हैं। राव चूंडा के बाद हमने पहले भी पढ़ा था राव रणमल आते हैं। रणमल के बाद उनका बेटा राव जोधा आता है, जो कि जोधपुर जो शहर है, जोधपुर नगर जो है चौदह सौ उनसठ में बसाता है। उसके बाद आते हैं राव मालदेव, जो कि राव चंद्रसेन के पिता थे। तो थोड़ी सी जानकारी जो है वो हमें इनके पहले की लेनी थी। तो देखिए राव मालदेव जो थे, इन्होंने खानवा के युद्ध में राणा सांगा की ओर से भाग लिया था। हमने जब राणा सांगा के बारे में पढ़ा था तो हमने देखा था कि राव मालदेव जो थे वो राणा सांगा के साथ थे। इनके पिता जो थे कौन थे? राव गांगा। ठीक है, जो राव मालदेव थे इनका विवाह जो है वह होता है जैसलमेर के राव लूणकरण की जो बेटी थी उमादे, उनसे विवाह किया जाता है। तो ये इतिहास में राव मालदेव की जो पत्नी थी उमादे, वह इतिहास में रूठी रानी के नाम से जानी जाती है। तो ये भी एक घटना थी, जैसे हमने पृथ्वीराज सिसोदिया के बारे में पढ़ा था कि तारागढ़ से संबंधित उनकी जो पत्नी तारा थी उनके नाम से ही पृथ्वीराज सिसोदिया ने तारागढ़ नाम रखा था अजयमेरू दुर्ग का। तो उस तारागढ़ से ही रिलेट है इनकी पत्नी जो उमादे थी उनकी कहानी। तो देखिए राव मालदेव जिन्हें हसमत वाला शासक कहा जाता है, इन्हें उपाधि बावन युद्धों का विजेता की प्राप्त थी। मालकोट का किला, सोजत का किला, पोकरण का किला और अजमेर का तारागढ़ यहाँ पर अधिकार किया था। तो जो मालदेव थे इन्होंने देखिए मेड़ता के जो वीरमदेव थे और बीकानेर के राव जैतसी, इन पर भी आक्रमण किया था।
तो ये जो वीरमदेव और राव जैतसी थे जिन पर आक्रमण किया था, वो क्या होता है, वो शेरशाह सूरी की शरण में चले जाते हैं। ठीक है, तो आपको पता है कि पंद्रह सौ उनतालीस से पंद्रह सौ चालीस तक जो शेरशाह सूरी है इनके हाथों से हार जाता है हुमायूं और इधर-उधर भटकता रहता है। तो मालदेव जो हैं इन्होंने क्या किया था, हुमायूं की सहायता की थी। तो जब शेरशाह सूरी जो है अगर हुमायूं से फ्री हो जाता है, हुमायूं को पराजित कर देता है, तो उसका अगला निशाना कौन होगा, मालदेव होगा। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह सौ चवालीस को गिरी सुमेल का युद्ध होता है। तो यहाँ मालदेव को शेरशाह सूरी के आक्रमण का सामना करना पड़ता है। तो एक तरफ शेरशाह सूरी होते हैं, दूसरी तरफ होता है मालदेव। शेरशाह सूरी जो होते हैं उनके साथ देखिए राव जैतसी थे और इसके अलावा जो बीकानेर के कल्याणमल थे वो भी शेरशाह सूरी के साथ में ही थे और मालदेव के साथ थे इनके सेनापति जैता और कूपा। तो शेरशाह सूरी द्वारा जैता और कूपा की हत्या कर दी जाती है और ये वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। उसके बाद शेरशाह सूरी जो है जोधपुर पर आक्रमण कर देता है और मालदेव जो है वह सिवाना चले जाते हैं। सिवाना जो कि मारवाड़ के शासकों की शरण स्थली रही है, तो मालदेव वहां चले जाते हैं और जोधपुर पर शेरशाह सूरी का अधिकार हो जाता है। वहीं पंद्रह सौ पैंतालीस में शेरशाह सूरी की सासाराम बिहार में मृत्यु हो जाती है और तभी जो मालदेव हैं वह देखते हैं कि जोधपुर जो है वह वहां पर शेरशाह सूरी की मृत्यु हो चुकी है, तो वह वापस आ जाते हैं। ठीक है, पंद्रह सौ बासठ में मालदेव की भी मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ मालदेव के पुत्र थे राम, उदय सिंह, राव चंद्रसेन और रायमल। तो राव मालदेव जो थे उनका बड़ा बेटा था राम, ठीक है, लेकिन ये जो मालदेव थे ये राम से खुश नहीं रहते थे। तो इन्होंने क्या किया था, राम जो है इनको परगना दे दिया था गोदोज, जो कि पाली में है यहाँ पर। और उसके बाद उदय सिंह से भी ये नाखुश रहते थे, इन्होंने उदय सिंह को फलौदी का परगना दे दिया और रायमल को सिवाना बाड़मेर का। और जोधपुर, जोधपुर का परगना दिया राव चंद्रसेन को, क्योंकि इनसे ये बहुत अधिक प्रभावित रहते थे और इन्हें अपना उत्तराधिकारी बनाया। और ये राव चंद्रसेन मालदेव के तीसरे बेटे थे। अब जब मालदेव ने ऐसा किया है तो राम, उदय सिंह और रायमल ये तीनों तो भड़केंगे ही। तो अब क्या होता है, इनमें युद्ध होता है और राव चंद्रसेन की हत्या की ये सभी प्लानिंग करते हैं। मालदेव ने अपना उत्तराधिकारी चंद्रसेन को घोषित किया। राम और उदय सिंह ने क्या किया, विद्रोह किया। चंद्रसेन अपने भाइयों पर आक्रमण करके ही गद्दी पर बैठते हैं। तो यहाँ पर एक युद्ध होता है उदय सिंह और चंद्रसेन के बीच में, कौन सा, लोहवट का युद्ध, जिसमें भी चंद्रसेन विजयी होते हैं। और जो राम होता है बड़ा भाई, वह क्या करता है, अकबर की शरण में चला जाता है।
तो अब हम राव चंद्रसेन की वीरता की कहानी देखेंगे। इनका समय है पंद्रह से पंद्रह ईस्वी, ये इनके शासन का समय है। इनका जन्म जो है वह 30 जुलाई 1541 ईस्वी को हुआ था। और देखिए इसी वर्ष जो है बीकानेर के जो राय सिंह है उनका भी जन्म होता है 1541 ईस्वी में। तो राव चंद्रसेन और बीकानेर के राय सिंह दोनों का एक ही सन है 1541। राव चंद्रसेन के समय जो समकालीन मुगल शासक हैं वह है अकबर। इनका समय था 1556 से 1605 ईस्वी का। राज तिलक जो है राव चंद्रसेन का पंद्रह में जोधपुर में किया गया था। राव चंद्रसेन को देखिए मारवाड़ का प्रताप कहते हैं, क्योंकि प्रताप की तरह ही इनके कार्य रहे हैं, जीवन इनका संघर्ष में बीता था। प्रताप का अग्रगामी कहा जाता है क्योंकि राणा प्रताप का जन्म 1540 का है और राव चंद्रसेन का 1541 का है। पथ प्रदर्शक कहा जाता है प्रताप का, भूला बिसरा राजा कहा जाता है। तो भूला बिसरा राजा जो है वो केवल एक कारण की वजह से कहा जाता है, क्योंकि कहते हैं कि राव चंद्रसेन जो है अपने अंतिम दिनों तक पहाड़ों में और जंगलों में यहीं से अपना संघर्ष जो है वह करते रहे थे मुगलों से, तो इनके पास धन धान्य की बहुत ज्यादा कमी हो गई थी। तो इन्होंने क्या किया कि वहां जो आसपास के जो महाजन थे उनको लूटना प्रारंभ कर दिया और इस नीति से ही मारवाड़ के लोग जो हैं वो इनसे नाखुश हो गए और इसी वजह से इन्हें भूला बिसरा राजा की संज्ञा दी गई। पंद्रह में क्या होता है कि अकबर ने हुसैन कुली खां के नेतृत्व में सेना भेजी। आठ महीने तक संघर्ष के बाद चंद्रसेन ने जोधपुर का किला छोड़ भाद्राजून चले गए। तो जो इनका भाई था राम, वो अकबर की शरण में चला जाता है और फिर अकबर को सहारा मिल जाता है कि जोधपुर पर आक्रमण किया जाए। तो वो क्या करता है, पंद्रह ईस्वी में जोधपुर के लिए सेना भेजता है हुसैन कुली खां के नेतृत्व में। आठ महीने तक संघर्ष चलता है और चंद्रसेन यहाँ जोधपुर का किला छोड़ देते हैं और यहाँ से छोड़कर कहाँ चले जाते हैं, भाद्राजून चले जाते हैं और यहाँ जोधपुर पर अकबर का अधिकार हो जाता है। अब 1570 में अकबर नागौर का दरबार लगाता है, जिसमें बीकानेर से कल्याणमल आते हैं, इनके दोनों बेटे राय सिंह और पृथ्वीराज आते हैं, जैसलमेर से हरराज आते हैं। तो ये सभी अधीनता स्वीकार कर लेते हैं मुगलों की, ठीक है। चंद्रसेन भी आते हैं। चंद्रसेन इस आशा से आते हैं नागौर दरबार में कि जोधपुर जो है दोबारा से प्राप्त हो सके, तो इसी प्राप्ति की आशा से यह नागौर दरबार में आते हैं। लेकिन वहां राजपूत शासकों का अकबर की अधीनता स्वीकार करते देख संघर्ष का रास्ता चुनते हैं और वहां से चले जाते हैं। तो अकबर को ये सब कुछ अच्छा नहीं लगता है अब, क्योंकि मुगल की अधीनता स्वीकार करने से वह इनकार कर देते हैं और वहां से बिना बताए चले जाते हैं।
तो अकबर क्या करेगा? अकबर जो है वह अब राव चंद्रसेन के लिए अभियान भेजेगा। 1572 में अकबर ने बीकानेर के राय सिंह को जोधपुर का अधिकारी नियुक्त किया था। तो अकबर जो है राय सिंह से हमेशा खुश रहते थे। इन्होंने बीकानेर के राय सिंह को जोधपुर का अधिकारी नियुक्त कर दिया और कहा कि चंद्रसेन को मारवाड़ से कोई भी सहायता न दी जाए, यहाँ तक कि अगर इस रास्ते से भी चंद्रसेन गुजरेगा तो यहाँ से भी कोई भी सहायता नहीं करेगा। तो चंद्रसेन जो है जोधपुर से भाद्राजून चले जाते हैं। पंद्रह में मोटा राजा उदय सिंह को जोधपुर का प्रशासक नियुक्त किया जाता है, ठीक है। अब देखिए, ये चीज मैंने यहाँ पर लिख दी है कि बीकानेर के राय सिंह को 1572 में अकबर ने यहाँ का अधिकारी नियुक्त किया था, प्रशासक नियुक्त किया था और 1582 में किसे किया था? मोटा राजा उदय सिंह को किया था, ठीक है। 1574 में अब देखिए जलाल खां के नेतृत्व में सेना भेजी जाती है भाद्राजून कि चंद्रसेन को वहाँ पकड़कर लेके आए और अधीनता स्वीकार कराएँ। लेकिन यहाँ से भी चंद्रसेन कहाँ चले जाते हैं? सिवाना चले जाते हैं, भाद्राजून से सिवाना चले जाते हैं। उनके साथ देखिए रावल सुखराज थे, सूजा थे और देवी दास भी थे। तो इन तीनों का नाम याद रखिएगा, एग्जाम में हो सकता है ये तीनों के नाम पूछ लिए जाएँ। फिर 1577 से 1578 में अकबर ने शहबाज खां और राय सिंह को सिवाना भेजा। यहाँ से चंद्रसेन अपने भतीजे कल्ला जी के पास चले गए और कल्ला जी ने क्या किया? केसरिया किया, सामना किया। फिर चंद्रसेन जो है सोजत जो कि पाली में है, यहाँ पर गए सारण की पहाड़ियों में और यहाँ से जो है युद्ध करते रहे और अंत तक यहीं पर रहे। तो जोधपुर से कहाँ गए सबसे पहले? भाद्राजून गए। भाद्राजून में देखिए तो जोधपुर से कहाँ गए? भाद्राजून गए। भाद्राजून से सिवाना गए और सिवाना के बाद जो है ये सारण की पहाड़ियों में चले गए। अब क्या होता है कि चंद्रसेन जो इतने टाइम तक जंगलों में रहे, पहाड़ियों में रहे, तो वहाँ देखिए खाने पीने की व्यवस्था, इनकी सेना के लिए खाने पीने की व्यवस्था, जो जितना धन इनके पास था वो समाप्त हो गया और धन की इनके पास कमी हो गई। तो अब इनके पास कोई भी चारा नहीं बचा, तो इन्होंने वहाँ जो महाजन थे उनको लूटना शुरू कर दिया, जिससे कि मारवाड़ के लोग चंद्रसेन से नाखुश हो गए और जनता में ये अलोकप्रिय हो गए। यानी इतना संघर्ष जो किया वो सभी लोगों ने इनका भुला दिया और इसीलिए इन्हें भूला बिसरा राजा कहा जाता है। 1581 ईस्वी में चंद्रसेन की मृत्यु हो गई और 1581 से 1583 तक जोधपुर को खालसा घोषित कर दिया गया।
पंद्रह में ही अकबर ने चंद्रसेन के जो भाई मोटा राजा उदय सिंह, इन्हें जोधपुर का शासन सौंप दिया। तो देखिए यहाँ चंद्रसेन का जीवन जो है इतना संघर्षमय था जैसे राणा प्रताप का था। डॉक्टर विश्वेश्वरनाथ जो रेऊ हैं क्या कहते हैं, राव चंद्रसेन की तुलना इन्होंने महाराणा प्रताप से की है। चंद्रसेन प्रथम राजपूत शासक था जिसने अपनी युद्ध नीति में दुर्ग यानी किलों के स्थान पर जंगल, पहाड़ी क्षेत्र इनको महत्व दिया था। तो कितना संघर्षपूर्ण जीवन रहा था राव चंद्रसेन का। तो यहाँ पर राव चंद्रसेन का जो टॉपिक है वह कंप्लीट होता है। बार बार पढ़िए, वीडियो बार बार देखिए, जिससे कि ये आपको चीज़ें बहुत अच्छे से याद हो जाए। तो इनको बिल्कुल स्टोरी की तरह ही आप लोग याद करेंगे तो इतिहास आपके बिल्कुल टिप्स पर हो जाएगा। तो इनको आपको जो डेट वगैरह है ये सब कुछ आपको लर्न करनी है और इसका केवल एक ही तरीका है कि इनको बार बार आप अपनी नज़रों से निकालिए, बार बार इनको देखिए, बार बार रिवाइज करिए। जब तक एग्जाम आते हैं तब तक इनको आप कम से कम चार पांच बार रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट टॉपिक के साथ, और जल्दी ही हम जो राजस्थान का इतिहास है राजाओं से संबंधित ये हम पूरा कंप्लीट कर लेंगे। Thank you.